प्रियास कर रहे हैं आपको मोटिवेट करने का और आज के हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वो है संघर्ष को सफलता में कैसे बदले फ्रेंड्स देखिए मैं कोई मोटिवेटर नहीं हूँ लेकिन मैं जो बात आपके सामने रख रहा हूँ वो मैं अनुखो की बात बता रहा हूँ मेरी जो उम्र है वो 30-40 वर्स के बीच है और आपकी उम्र हो सकता है 25-35 वर्स के बीच हो तो यह जो अनुखो है जो वास्तिविक्ता है वो मैं आपके साथ सेयर करना चाह रहा हूँ तो फ्रेंड्स बहुत जरूरी है कि जीवन में हम उस साह के साथ जीए हैं आच आये उसूलों पे तो टकराना जरूरी है और अगर जिन्दा हो तो जिन्दा नजर आना जरूरी है अस्फलता ही दुनिया में सफलता के रास्ते तयार करती है छोटे बच्चे भी छोटी छोटी चीजों में अस्फल ठोकर ही सफल होते हैं अगर कुछ नया करने की तमना है तो अस्फलता के आगे जुकना नहीं है जिन्दगी में उस साहित बने रहना एक कठिन काम है पर असंभव नहीं अगर आपको उस साह के स्रोत की पहशान हो गई तो जिन्दगी में नई उमंगों की कमी नहीं होगी लगातारा सफलताएं हतास कर सकती हैं पर हरा नहीं सकती क्योंकि उनसे जीवन में आपको सीख ही मिलती है वह भी ऐसी जिससे सफलता ही मिलेगी आपका परिवार आपकी प्रेंड़ना का सोथ होता है जिस दिन आपने दूसरों की खुसी और उनके लक्षों को उड़ा करने की ठान ली उस दिन से आपके लक्ष आसान हो जाएंगे आप अच्छे मार्फ नहीं लापा रहे हैं तो दूसरों को पढ़ाना सुरू कर दीजिए आपके माक्स खुद अच्छे होने लगेंगे दुनिया भर में अगर सफल लोगों की जीवनी देखी जाए तो यही देखने को मिलेगा कि सबने पहले असफलता के पहाडों को पार किया उसके बाद ही हुए सफलता की उचाईयों को पा सके जीवन में उस साहित रहने के लिए बस छोटे छोटे बदलावों की जरूरत है जैसे अपने लक्ष को गांट बात कर पकड़े रहें लक्ष से बिचलित ना हूँ अपने आसपास सही लोग ही रखें जो आपको उस साहित भी करें और मार्दरसन भी दें अगर छोटी सी सफलता पर दुखी होते हैं तो छोटी सफलता का जस्म ही मनाईए लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती कोसिस करने वालों की हार नहीं होती नन्नी चीठी जब दाना लेकर चलती है चड़ती दीवारों पर सव बार फिसलती है मन का विस्वास रगों में साहस भरता है चड़ कर गिरना गिर कर चढ़ना ना करता है आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती असफलता एक चुनावती है इसे स्विकार करो क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो जब तक नसफल हो चेन नीद को त्यागो तुम संगर्श का मैदान छोड़ कर मत भागो तुम कुछ किए बिना ही जयजय कार नहीं होती कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती कभी हार नहीं होती फ्रेंट्स बहुत सारे लोग सिकायत करते हैं कि उनके पास संसाधनों का भाव है पल भर के लिए आप सोचिए करोनों लोग ऐसे हैं जिन्हें दो बक्त की रोटी नहीं मिलती लाखों लोग फुटपाच पे सो के जिन्दगी गुजारते हैं उन सबसे तो आप बहुत बहतर हैं आप गर्व करिए अपने जिन्दगी पे आगे बढ़ने के लिए प्रियास करना है आपको अपनी संघर्स को सफलता में तबदील करना है और जो भी संसाधन है उनका सही धंक से उप्योग करना है इस वीडियो के माध्यम से बस मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूँ और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें जिससे मैं आपके लिए और वीडियो लेके आ सकूँ